नमस्कार दोस्तों, मैं Rakesh Kumar. modi सरनेम वाले मामले में Rahul Gandhi को 23 मार्च को दो साल की सज़ा सुनाई गई थी और सज़ा सुनाने वाले जज कौन थे उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि सात लाख से ज़्यादा लोगों ने देखा है। इस वीडियो में मैंने बताया था कि जज की जन्म कुंडली क्या है जो Rahul Gandhi को दो साल की सज़ा दे रहे हैं। ये संयोग है या प्रयोग है। आपने बहुत अच्छा प्यार दिया था और वीडियो पूरा देखा था। अब ये वीडियो भी इसी विषय पर है क्योंकि Rahul Gandhi उस मामले में अपील कर सकते हैं। तो Rahul Gandhi की तरफ से Rahul Gandhi का वकील आर एस चीमा पहुंचे, परंतु आज के समय जो अपील हुई है इसकी सुनवाई कौन कर रहे हैं, यानी सुनवाई करने वाले जज कौन हैं, अब इस पर भी बहुत बड़ा विवाद हो सकता है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? इसकी सुनवाई कर रहे हैं रॉबिन पॉल मोगेरा। अब ये रॉबिन पॉल मोगेरा कौन है जो कि Rahul Gandhi की अपील की सुनवाई कर रहे हैं? तो आपको बता दें कि इनके रिश्ते अमित शाह के साथ रहे हैं। जी हाँ, उस समय अमित शाह गृह मंत्री थे। 2006 में सोहराबुद्दीन फेक इनकाउंटर को लेकर ये मामला चल रहा था और अमित शाह के उस समय के वकील थे रॉबिन पॉल मोगेरा, जो कि 2014 तक जब यह केस सीबीआई कोर्ट में पहुंच गया था उस समय भी रॉबिन पॉल मोगेरा अमित शाह के वकील थे। वहीं पर एक मामला और हुआ था कि 20 जून 2014 को अमित शाह की सुनवाई चल रही थी और वहीं रॉबिन पॉल मोगेरा ने अमित शाह के लिए छूट मांगी कि वो सशरीर यहाँ पर शामिल नहीं हो सकते हैं, इस सुनवाई में शामिल नहीं हो सकते, उन्हें छूट दी जानी चाहिए। इस पर जज जेटी उत्पट ने फटकार लगाई थी कि ऐसा नहीं हो सकता है कि अमित शाह हर बार शामिल न हो, अमित शाह को शामिल होना चाहिए। और यह सुनवाई होने के बाद एक हफ्ते बाद ही उनका तबादला हो जाता है और 2018 को जो रॉबिन पॉल मोगेरा है वो जज के रूप में नियुक्त किए जाते हैं। अब ये वही जज है जो कि अमित शाह के वकील रह चुके हैं और वही Rahul Gandhi की अपील वाले मामले की सुनवाई कर रहे हैं। तो बहुत से लोग ये मान रहे हैं कि अगर Rahul Gandhi के हित में फैसला नहीं आता है तो जज पर वैसे भी सवाल उठाए जा सकते हैं, क्योंकि जज का बैकग्राउंड ऐसा रहा है जो कि भाजपा के बड़े-बड़े नेताओं के साथ उन्होंने काम किया है, उनके वकील रहे हैं, अमित शाह के साथ उनका अच्छा संबंध रहा है। तो क्या इस मामले को प्रभावित कर सकता है या फिर नहीं कर सकता है? ये मामला काफ़ी चर्चा में है क्योंकि इस पर the wire और जनसत्ता ने रिपोर्ट की है, जो मैंने पूरे वीडियो में आपको जिक्र किया, ये उन्हीं की खबर है। तो ये बहुत ही दिलचस्प मामला होगा कि देखते हैं कि Rahul Gandhi की सदस्यता वाले मामले में उनकी सज़ा कम होती है या फिर नहीं होती, या फिर अधिकतम जो सज़ा है वही रहती है। सभी के मन में शको सुबह है कि हो सकता है कि जो पहले Rahul Gandhi को जिस जज ने सज़ा सुनाई थी उस पर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया है, अब ये जज हैं तो हो सकता है कि इन पर भी ज़्यादा रिसर्च वाला वीडियो बनाना पड़ सकता है। वहीं पर आपको याद होगा कि जज लोया वाला मामला है वो भी काफ़ी गंभीर था, इसी मामले से जुड़ा हुआ था। अगर आपको लगता है कि अमित शाह के फेक इनकाउंटर वाले मामले में जो जज लोया की मौत हुई थी उस पर एक रिसर्च और एक पूरा वीडियो जो पूरी तरीके से आपको सच्चाई दिखाता हो, अगर वह वीडियो आप देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए कि जज लोया पर एक संपूर्ण वीडियो बनाइए, तो मैं आपके सामने रखूंगा। और नीचे कमेंट करके बताइए कि क्या वाकई में ये जो जज हैं इस मामले को प्रभावित कर सकते हैं, क्योंकि उनका पिछला जो बैकग्राउंड है वो अमित शाह के साथ रहा है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें।